Welcome to our channel, this is Shubham Gupta here. Students, आज का हमारा टॉपिक बड़ा इंपॉर्टेंट रहने वाला है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। आज हम पढ़ेंगे INDETERMINATE FORM। तो INDETERMINATE FORM क्या होती है? INDETERMINATE इस वर्ड का मीनिंग क्या है? जिसको आप अपने शब्दों में बयान नहीं कर सको, जिसको, जिसके बारे में आप बता नहीं सको। ये वो फॉर्म्स हैं जिनको हम एक्सप्रेस नहीं कर सकते, इनका मीनिंग क्या है। तो ये फॉर्म्स हम पढ़ेंगे, ठीक है। अब इन फॉर्म्स में क्या-क्या आता है, ठीक है। जैसे कि आपको ट्वेल्थ क्लास में पता है, कभी-कभी लिमिट में जीरो बाई जीरो बन जाता था, तो हम उसमें डायरेक्ट सब्स्टिट्यूट नहीं करते हैं। तो एक ये फॉर्म है जीरो बाई जीरो इंपॉर्टेंट, एक इन्फिनिटी बाई इन्फिनिटी है, ये भी INDETERMINATE FORM है, ठीक है। अभी आप बने रहिए, मैं आपको भी बताता हूँ, इसका पूरा प्रोसेस बता दूंगा। फिर इन्फिनिटी माइनस इन्फिनिटी, फिर जीरो इंटू इन्फिनिटी, ठीक है। फिर उसके बाद जीरो की पावर जीरो, उसके बाद इन्फिनिटी की पावर जीरो, फिर उसके बाद वन की पावर इन्फिनिटी। तो ये कुछ फॉर्म्स हैं जिनको हम INDETERMINATE FORMS बोलते हैं, ठीक है। और भी बहुत सारी होती हैं, मगर जो हमारे सेम फर्स्ट के सिलेबस में है, जो हम पढ़ेंगे वो हमने ये डिस्कस करनी है। तो इनके ऊपर से ये क्वेश्चन बच्चों आता ही आता है। तो आज मैं आपको जिस फॉर्म के बारे में बता रहा हूं वो फॉर्म है आपकी जीरो बाय जीरो। तो हम आज जो फर्स्ट टाइप कर रहे हैं वो कौन सी फॉर्म है? जीरो बाय जीरो फॉर्म है। तो अब देखेंगे इसको सॉल्व कैसे करते हैं, ठीक है। तो बच्चों आप ध्यान से सुनना, आपको सब समझ आ जाएगा, आप टेंशन मत लो, घबराओ मत। अब जीरो बाई जीरो फॉर्म कैसे बनती है पहले वो देख लेते हैं। आपको पता ही है ये लिमिट है, इसको लिमिट बोलते हैं, और मैंने बोला लिमिट अप्रोच कर रही है जीरो पे पास, एक्स कहाँ पे जा रहा है? जीरो के पास। और मैं इधर लिख दूं साइन एक्स अपॉन एक्स। अब ये जो आपको लिमिट सामने दिख रही है साइन एक्स बाय एक्स, अगर आप इसमें एक्स को जीरो डायरेक्ट सब्स्टिट्यूट करते हो, अगर आप इसमें एक्स को जीरो डालो डायरेक्ट, तो आप देख सकते हो न्यूमिरेटर में डलेगा साइन जीरो, साइन जीरो क्या होता है जीरो, और नीचे भी जीरो, तो ये बन गई जीरो बाई जीरो फॉर्म। तो इस टाइप के क्वेश्चन जब भी आए, जब भी आपके पास कौन सी फॉर्म बने जीरो बाय जीरो फॉर्म, तो बच्चों तब एक रूल लगाना है जो कि बड़ा इंपॉर्टेंट है, जो कि आपको याद रखना है। वो रूल क्या है, उसका नाम एल हॉपिटल रूल। रूल का क्या नाम है? एल हॉपिटल रूल। मगर इसके स्पेलिंग ऐसे हैं, L H O S P I T L, ठीक है। तो एल हॉपिटल रूल लगाना है। एल हॉपिटल रूल किसके लिए लगता है? जीरो बाई जीरो फॉर्म के लिए। ये रूल क्या बोलता है? ये रूल बस इतना बोलता है, जब भी जीरो बाई जीरो फॉर्म बन जाए तो आप क्या करो, एक बार न्यूमिरेटर की डिफ्रेंसिएशन कर लो।
एक बार क्या कर लो न्यूमरेटर की डिफ्रेंसिएशन और एक बार कर लो डिनोमिनेटर की डिफ्रेंसिएशन अलग अलग से, ठीक है। न्यूमरेटर की अलग करनी है, डिनोमिनेटर की अलग करनी है। और ये तब तक प्रोसेस, अगर एक बार आपने डिफ्रेंसिएशन कर ली कुछ बनेगा, है ना, और अगर जीरो बाई जीरो टूट गई फॉर्म तो आपने को कुछ नहीं करना है, सॉल्व कर लेना है। अगर जीरो बाई जीरो फिर रह जाती है तो आपको ये तब तक रिपीट करना है जब तक जीरो बाई जीरो ब्रेक नहीं हो जाए, ठीक है। तो मैं आपको समझा देता हूँ, अभी सभी एग्जाम्पल्स करेंगे। इधर मैंने लिखा by L Hopital rule, by L Hopital rule. तो आपको कुछ नहीं करना है, बस इधर लिखना है लिमिट एक्स अप्रोचेज जीरो। अब बोला एल हॉपिटल क्या बोलता है, न्यूमरेटर की डिफ्रेंसिएशन करो, तो साइन की डिफ्रेंसिएशन क्या होती है, कॉस, अलग से करनी है ना न्यूमरेटर की, और डिनोमिनेटर में एक्स, एक्स की क्या होती है वन। अब देखो क्या ये जीरो बन रहा है, ये नहीं बन रहा है जीरो, क्योंकि डिनोमिनेटर में क्या आ गया है, वन आ गया। तो डिनोमिनेटर में अगर जीरो नहीं आया, कुछ और आ जाए, तो वो कभी जीरो बाई जीरो बन ही नहीं सकता है। तो अब आप इसको ऐसे भी ले सकते हो कॉस एक्स। अब आपने क्या करना है, कॉस एक्स की प्लेस में क्या डाल देना है, जीरो, और कॉस जीरो क्या होता है, वन। इसलिए बच्चों हमने क्या पढ़ा हुआ है, हमने पढ़ा हुआ है कि ट्वेल्थ में भी हमने पढ़ा, अगर साइन एक्स बाई एक्स हो तो उसकी लिमिट अगर एक्स जीरो पे पा जा रही हो तो वो हमेशा क्या होता है, वन होता है। ये आपने ट्वेल्थ क्लास में भी रिजल्ट बड़ी बार इलेवेंथ में भी यूज़ किया है एब इनिशियो मेथड में। तो अब आप उसका प्रूफ भी देख सकते हो, ठीक है। बेसिकली जो हमारे से बच्चे पढ़ के गए हमने उनको इलेवेंथ क्लास में ही ये प्रूफ बताया हुआ है, मगर अब आप उसका प्रूफ देख सकते हो, ठीक है। बड़े तरीके हैं इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के। मेरा अप्रोच आपको एल हॉपिटल रूल सिखाना, इसलिए एल हॉपिटल ही बता रहा हूँ, नहीं तो कोई सोचे एक और तरीका भी है इसको सॉल्व करने का, मगर वो मैं अभी आपको बताना नहीं चाहता, उससे आप कंफ्यूज हो जाओगे। वो ये है limit x approaches zero, sine odd function होता है, साइन की एक्सपेंशन लगा दी, साइन की क्या लगा दी, एक्सपेंशन, ये साइन की एक्सपेंशन होती है, ठीक है। फिर उसको क्या कर दिया, एक्स से डिवाइड, सबको एक्स से डिवाइड किया, पहला क्या आ जाएगा एक्स बाय एक्स वन, दूसरे में क्या आ जाएगा एक्स स्क्वायर अपॉन समथिंग, और बाकी सब जीरो बन जाएंगे, इसका आंसर वन। मगर ये चीज़ें अभी नहीं, ठीक है, इनका भी टाइम आएगा, ये भी हम करेंगे मगर बाद में करेंगे। अभी आप पहले एल हॉपिटल रूल सीख लो अच्छे से। तो ऐसा क्वेश्चन आता है तो इसमें क्या लगता है, L Hopital rule. I hope आपको अच्छे से समझ आया होगा। तो स्टूडेंट्स हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, मैं आपको बिल्कुल बेसिक से बता रहा हूँ, आपने साथ साथ कॉपी पे नोट करते जाना है और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है ताकि हमें भी पता चले कि लोग हमसे पढ़ रहे हैं, ठीक है। तो प्लीज़ आप इतना कर लो और हम आपको जितना मैथमेटिक्स का आपका डाउट है सब क्लियर कर देंगे। तो ये आपके पास क्वेश्चन है, ठीक है। आपने रफली देखना है क्या ये जीरो बाई जीरो बन रहा है, तो देखो ई की पावर जीरो माइनस ई की power minus zero upon sine zero.
Anything raise power zero one, anything raise power zero one, sine zero zero, तो ये बन रहा है जीरो बाई जीरो फॉर्म। तो आपने इधर जब पेपर में क्वेश्चन आएगा तो आपने इधर लिखना है zero by zero form. I hope आप समझ गए होंगे, ठीक है। अगर जीरो बाई जीरो फॉर्म बन रहा है तो क्या रूल बताया आपको, बाय एल हॉपिटल रूल। आपने पूरा नाम लिखना है। एल हॉपिटल रूल क्या बोलता है कि एक बार न्यूमिनेटर की डिफरेंशिएशन करो, तो न्यूमिनेटर की डिफरेंशिएशन करो, e की पावर x, e की पावर माइनस एक्स की वही रहेगी, और जब एंगल की होगी तो ये ऊपर प्लस आ जाएगा, और साइन की कितनी आ जाएगी, कॉस। अब चेक करो क्या बनता है, नहीं बनता है। क्यों? जब आप अब जीरो डालोगे तो डिनोमिनेटर में क्या आ जाएगा, कॉस जीरो, और कॉस जीरो तो वन होता है। तो अब आप डायरेक्ट वैल्यू डाल सकते हो, ऊपर आ जाएगा e की पावर जीरो प्लस e की पावर माइनस जीरो, तो ये आ जाएगा one plus one is equal to two upon one is equal to two इसका आंसर। ठीक है, आई होप आपको ये क्वेश्चन समझ आया होगा। अगर आपको ये क्वेश्चन समझ आ रहा है तो प्लीज कमेंट सेक्शन में लिख के बताइए कि आपको समझ आ रहा है। ठीक है, मैं आपको बिल्कुल बेसिक से शुरू की है तो ये ध्यान रखना। अब ये सेकंड क्वेश्चन है, limit x approaches to zero, अगर आपके पास आ जाए टेन एक्स बाय एक्स, ठीक है, बेसिकली ये भी वन नहीं होता है। अब मैं बताऊंगा आपको ये वन क्यों है। तो ये आपको वैल्यू किसकी निकालनी है, टेन एक्स बाय एक्स की। तो क्या करो, इधर लिख दो लिमिट एक्स अप्रोचेज जीरो, ये आ गया टेन एक्स बाय एक्स। आप देख सकते हो टेन में जीरो डाला तो जीरो आएगा, नीचे भी जीरो, तो ये भी आपकी जीरो बाय जीरो फॉर्म है। आप इसको एल हॉपिटल रूल से भी कर सकते हो, और एक और मेथड है, आप इसको साइन बाय कॉस में कन्वर्ट कर लो, आप वो भी कर सकते हो, मगर अभी मैं आपको एल एच रूल ही बता रहा हूँ। तो एल एच रूल लगाया, एल एच रूल क्या बोलता है, न्यूमिनेटर की डिफरेंशिएशन तो बन गई सेक स्क्वायर एक्स, डिनोमिनेटर में एक्स है उसकी डिफरेंशिएशन वन, अब सेक स्क्वायर में डाल दिया जीरो तो सेक स्क्वायर जीरो। अब मेरे को बताओ सेक किसका उल्टा होता है, कॉस का, कॉस जीरो क्या होता है वन, और वन का उल्टा वन नहीं होगा, वन का रेसिप्रोकल वन नहीं होता है। ऐसे करते हैं ये क्वेश्चन, तो इसका आंसर कितना आ रहा है वन। तो ये भी इंपॉर्टेंट वन है जो आपको डायरेक्ट याद रखना है। आपको दो चीजें डायरेक्ट याद रखनी है, एक limit x approaches to zero sine x by x one, और दूसरा limit x approaches zero tan x by x one. अब बच्चों ये चीजें आपको डायरेक्ट क्यों याद रखनी है वो भी मैं आपको अभी आने वाले क्वेश्चंस में बताता हूं, अभी बता दूंगा आपको, देखते जाओ बस। ठीक है, आप साथ साथ कॉपीज पे नोट कर लीजिए, कोई डाउट है कमेंट सेक्शन में बता दीजिए। नोट्स के लिए मैंने आपको पहले भी बोला है, नोट्स मेरे पास है नहीं, आपको बुक से पढ़ा रहा हूँ, बुक के ही क्वेश्चंस हैं जो आपकी बुक्स हैं रिकमेंड की हैं जो यूनिवर्सिटी वालों ने। ठीक है, तो आप अपने हिसाब से देख लो। अब जैसे मैं आपको एक क्वेश्चन करवाता हूं, सपोज जैसे कि आपके पास एक क्वेश्चन है इस टाइप का, limit x approaches to zero, ठीक है, ऊपर आपको दे दिया वन माइनस कॉस एक्स और नीचे दे दिया आपको एक्स स्क्वायर, ये क्वेश्चन, ठीक है। अब आप इसमें डालो जीरो, तो जब कॉस जीरो डालोगे तो कॉस जीरो वन होता है, वन माइनस वन जीरो और नीचे भी zero, zero by zero form है। तो बच्चों क्या लगाना है, एल एच रूल। तो एल एच रूल क्या बोलता है, लिमिट एच अप्रोचेस जीरो, ऊपर की डिफ्रेंसिएशन की वन की जीरो माइनस बार कॉस की माइनस साइन, ठीक है, और नीचे की टू एक्स। तो इसको थोड़ा सा और सॉल्व किया तो माइनस माइनस कितना हो गया, sine x upon two x, ठीक है। अब देखो अभी भी जीरो बाई जीरो बन रहा है, बन रहा है ना, साइन जीरो जीरो होता है और नीचे आप डालोगे टू के साथ जीरो वो भी जीरो। मगर अभी एक चीज और देखो, ये जो नीचे टू है ये तो कांस्टेंट है, वन बाई टू को बाहर निकाल दो। अब पीछे क्या रहा, पीछे रिमेनिंग रहा साइन एक्स बाई एक्स, और मैंने आपको अभी डायरेक्ट बताया ना, आपने डायरेक्ट याद रखना साइन एक्स बाई एक्स कितना होता है वन। तो इस क्वेश्चन का आंसर है वन बाई टू, इस क्वेश्चन का आंसर है one by two. I hope आप समझ रहे होंगे, ठीक है। तो आप करते जाइए क्वेश्चन, आपको सारे क्वेश्चन करवाए जाएंगे जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट पेपर में आए हुए हैं, ठीक है। अगर आपको तब भी कोई डाउट है तो प्लीज़ आप मेरे को पूछ सकते हैं। अब मैं एक सेकंड टाइम इसलिए लग रहा है, मैं बुक से क्वेश्चन ढूंढ रहा हूँ, आपको कुछ ऐसी चीज़ बता रहा हूँ जो कि बड़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। जैसे कि अब आपके पास एक क्वेश्चन और आपके सामने, तो I hope आप एल हॉस्पिटल का कंसेप्ट समझ गए होंगे, अब बस क्वेश्चन ही सॉल्व करने हैं, ठीक है। तो जो जो पेपर में आता है वो उस टाइप का मैं आपको सब करवा दूंगा, तो आप घबराओ नहीं। Question number fourth, question number fourth अगर आपको सपोज इस टाइप का आ गया, limit x approaches to zero one minus cos x square upon x square sine x square, x square sine x square. इससे घबराना नहीं है, इस कॉस के एंगल में और ये भी कॉस के एंगल में, ठीक है। दो चीजें होती है ना बच्चों, एक होती है साइन स्क्वायर एक्स, इसका मीनिंग होता है साइन एक्स का होल स्क्वायर, और एक होता है साइन एक्स स्क्वायर, इसका मीनिंग होता है साइन के अंदर जो एक्स है उसका होल स्क्वायर, दोनों में फर्क है, ठीक है। तो ये आपको कंफ्यूज नहीं होना है। तो ये आपके सामने क्वेश्चन है, इसको देखते हैं। तो अगर आप इसमें जीरो डालो तो कॉस जीरो वन होता है, ऊपर वन माइनस वन जीरो, नीचे जीरो इंटू समथिंग जीरो होता है, तो ये भी zero, zero by zero form बन रही है बच्चों, ठीक है। तो आपको क्या करना है, सबसे पहले इसको एल हॉपिटल लगा देना है। मगर एक चीज ध्यान रखना, अब मैंने आपको ये क्वेश्चन क्यों बताया, मैं आपका दिमाग एक चीज में खोल देना चाहता हूं। इसमें एल हॉपिटल लगाओगे तो नीचे प्रोडक्ट ऑफ टू फंक्शन लग जाएगा, क्वेश्चन बड़ा हो जाएगा। तो आप सोचो इधर नीचे साइन एक्स है ना, और हमने प्रॉपर्टी क्या पढ़ी है, हमने प्रॉपर्टी पढ़ी है कि अगर लिमिट है और साइन एक्स के नीचे वही सेम एक्स हो जाए, मतलब जो साइन का एंगल है वही उसके नीचे आ जाए, और वो चीज किसके पास जा रही हो, जीरो के पास, तो इस पूरे को हम किसके इक्वल बताते हैं, वन के इक्वल। तो अब इस क्वेश्चन में देखो one minus cos x square को तो मैंने वैसे ही रखा है ना, अब साइन के एंगल के अंदर कौन है, एक्स स्क्वायर। अगर मैं इसके नीचे एक्स स्क्वायर ले आऊं तो ये दोनों इस टाइप के बन गए ना, ये जो मैंने इधर लिखी हुई है साइन एक्स बाई एक्स। तो आपको कोशिश यही करनी है, कभी कभी साइन दिखता है डिनोमिनेटर में तो उसको प्रॉपर्टी लगा लो। अब एक्स स्क्वायर तो अपनी मर्जी से ला नहीं सकता था, इसलिए मैंने क्या किया, एक एक्स स्क्वायर पहले का था ना, एक एक्स स्क्वायर से मल्टीप्लाई किया और एक से किया डिवाइड। आई होप आप समझ गए होंगे, ठीक है। अब क्या करेंगे, अब मैं थोड़ा सा पेन का कलर चेंज कर देता हूं ताकि आपको कंफ्यूजन नहीं हो जाए, ठीक है। अब क्या करेंगे, अच्छा अब देखो ये आ गया limit x approaches to zero, ऊपर क्या है one minus cos x square, ठीक है, और बेस में आ जाएगा आपका x square into x square x four. और जो ये बन गया, ये आप देखो ये इसी फॉर्म में है ना, limit sine x by x, ये तभी वन होता है जब ये दोनों चीजें सेम हो, तो इधर सेम ही है, तो ये किसके इक्वल हो गया, वन के इक्वल हो गया, ठीक है। और इधर आपको रीजन लिखना है, क्या रीजन लिखना है, limit x approaches to zero sine x का square upon x square is equal to one, ये आपको रीजन लिखना है, ठीक है। अब देखो अब ये आ गया limit x approaches to zero one minus cos x square और नीचे एक्स फोर। अब चेक करो क्या ये जीरो बाई जीरो बनती है, करो शाबाश चेक, क्या ये जीरो बाई जीरो बनती है, ऊपर तो जीरो ही बनेगी, नीचे भी जीरो ही बन रही है, अब जीरो बाई जीरो बन रही है। मैं क्वेश्चन आसान हो गया। अगर आप अभी एल हॉपिटल लगाओगे तो क्वेश्चन इजी हो गया पहले से। तो अब मैं क्या लगाऊंगा, एल एच रूल। अच्छा जैसे आपने एल एच रूल लगाया तो ऊपर वन तो जीरो बन गया, कॉस की कितनी होती है, माइनस साइन, ठीक है, और फिर एंगल की करनी है, एंगल की टू एक्स होती है, और अपॉन में एक्स फोर की क्या होती है, फोर एक्स क्यूब। अब बच्चों आप देख सकते हो जो ये आपके पास टू है, ये टू और ये फोर कट जाएगा, ये बन इधर क्या आ गया sine x square upon x cube और साथ में एक्स भी है। ठीक है, अब क्या होगा, अब वन बाई टू वैसे ही लिमिट एक्स अप्रोचेज जीरो, ये एक्स और ये इधर से एक एक्स कट जाएगा, तो इधर क्या आ जाएगा sine x square upon x square. अब आपको फिर पता चल गया एंगल में और बेस में सेम, तो ये वन होता है, तो ये आ गया one by two into one, इसका आंसर वन बाई टू। ठीक है, तो I hope आपको ये क्वेश्चन अच्छे से समझ आ रहे होंगे। तो जीरो बाई जीरो के अभी हम और क्वेश्चंस भी करेंगे नेक्स्ट लेक्चर में, तो आज के लेक्चर में हम अभी फिलहाल इतने ही क्वेश्चंस करेंगे। तो मैं आपको दो तीन क्वेश्चंस दे रहा हूँ होमवर्क, ठीक है, जो आप खुद से ट्राई करो और नेक्स्ट लेक्चर में हम वो वाले क्वेश्चन करेंगे जो पेपर में बेसिकली आते ही आते हैं। तो मैं आपको दो तीन क्वेश्चंस दे रहा हूँ होमवर्क, आप करिए और देखिए कि आपसे निकलते हैं या नहीं निकलते हैं। ठीक है, तो मैं आपको देता हूँ क्वेश्चंस अभी। और प्लीज़ अगर आपको समझ आ रहा है तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, ठीक है, और अपने दोस्तों को बताइए कि एक मैथ का चैनल है जो मैथमेटिक ग्रेजुएशन का पढ़ा रहे हैं, तो आप उनको भी बता सकते हो। ठीक है, तो जैसे कि मैं आपको पहला क्वेश्चन होमवर्क दे रहा हूँ, limit x to one log x upon x minus one. ठीक है, दूसरा दे रहे हैं limit x approaches to zero, ठीक है, x minus sine x upon x cube. अब आप इधर घबराना नहीं, इधर आप सोचोगे लॉग वन क्या होता है, आपने एक्स डाला वन तो लॉग वन क्या होता है, लॉग वन मैं आपको बता दूं जीरो होता है, दोनों जीरो बाई जीरो फॉर्म बन रही है। ठीक है, आपको आसानी हो उसके लिए मैं आपको इनके आंसर भी बता देता हूँ। ये जो पहला वाला क्वेश्चन है इसका आंसर आपका आएगा वन, ठीक है, और जो ये दूसरा वाला क्वेश्चन है इसका आंसर आएगा आपका वन बाई सिक्स। और आप सॉल्व कीजिए और देखिए, मेरे को कमेंट सेक्शन में बताइए कि आपका आंसर एक्चुअल में आ रहा है या नहीं आ रहा है। तो स्टूडेंट्स आज के लेक्चर में इतना ही, मिलते हैं अब कल के नेक्स्ट लेक्चर में।